Hello Dosto, realme की तरफ से लॉन्च हुआ एक नया स्मार्टफोन realme C25Y। और दोस्तों अगर आप सोच रहे थे कि realme c25y को परचेस करने के लिए, तो रुक जाइए, इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं कुल पाँच रीजंस जहां पर आपको इस स्मार्टफोन को परचेस नहीं करना है और दो रीज़न जहां पर आपको इस स्मार्टफोन को परचेस कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं प्राइसिंग से, तो यहाँ पर आपको एक ही ब्रांड देखने मिलेगा, फोर जी बी का रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज, जिसकी प्राइसिंग है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़। अब ट्वेल्व थाउजेंड में आपको क्या क्या मिल रहा है? सबसे पहला रीज़न जहाँ पर आपको स्मार्टफोन को परचेस नहीं करना है, जो कि है इसका डिस्प्ले। यहाँ पर आपको देखने मिलेगा 6.5 इंचेस का एच डी प्लस का वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले, जहाँ पर एक आई पी एस का पैनल लगाया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर बारह हज़ार में आपको एक एच डी प्लस का डिस्प्ले दे रहा है, जो कि बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है, क्योंकि दोस्तों इसी प्राइसिंग में पोको एम थ्री और रेडमी नाइन पावर ये दोनों स्मार्टफोन ग्यारह से बारह हज़ार के रेंज में आपको देखने मिलते हैं और ये दोनों स्मार्टफोन में आपको फुल एच डी प्लस का डिस्प्ले दिया गया है। तो डिस्प्ले के मामले में स्मार्टफोन में बिल्कुल भी आपको अच्छा डिस्प्ले देखने नहीं मिलेगा। दूसरा रीज़न की बात करें जहां पर आपको इस स्मार्टफोन को परचेस नहीं करना है, जो कि है स्मार्टफोन का प्रोसेसर। इसमें दिया गया है यूनिसॉक टी सिक्स वन जीरो और no doubt Unisoc T six one zero काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर है, क्योंकि इस प्रोसेसर के बारे में हमने काफ़ी सारे टेस्टिंग किए, जैसे कि हमने माइक्रोमैक्स इन टू बी में हमने गेमिंग टेस्ट किया था, बी जे में काफ़ी स्मूथ चला था और एच डी और अल्ट्रा में हमने स्मूथ में बी जे में खेला था, तो गेमिंग ग्राफिक्स काफ़ी अच्छे से कर पाते हैं। पर दोस्तों यहाँ पर इस प्रोसेसर का जो प्राइस रेंज है वो है आठ हज़ार पाँच सौ या नौ हज़ार, उसके अंडर आपको ये प्रोसेसर मिलेगा तो काफ़ी बढ़िया है। पर बारह हज़ार की रेंज में Unisoc T six one zero आपको बिल्कुल भी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं देगा। कम से कम यहाँ पर realme को MediaTek Helio G eighty eight या जी एटी फाइव या फिर जी नाइन्टी तो कम से कम देना ही चाहिए था। तो प्रोसेसर के मामले में आपको उतना कुछ अच्छा प्रोसेसर देखने नहीं मिलेगा। तीसरा रीज़न की बात करें जहां पर आपको इस स्मार्टफोन को परचेस नहीं करना है, जो कि ये स्मार्टफोन का स्पीकर। अब यार स्पीकर से क्या मुझे प्रॉब्लम है दोस्तों, यहाँ पर दिया गया है बॉटम फायरिंग स्पीकर, मतलब जो रियर में स्पीकर दिया गया है। अगर आप स्मार्टफोन को टेबल में या कहीं भी रख देते हैं ऐसे कर कर, तो आपको जो स्पीकर है वो बंद हो जाएगा और आपको जो आवाज़ है वो सुनाई नहीं देगा। और बारह हज़ार के रेंज में इस टाइप का स्पीकर देना बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। अगर आठ हज़ार या नौ हज़ार के स्मार्टफोन्स होता तो उसमें हम बोलते कि ठीक है प्राइसिंग कम है, पर ट्वेल्व थाउजेंड के रेंज में ऐसा स्पीकर बिल्कुल भी सूट नहीं करता है। और अगर चौथा रीज़न की बात करें जहां पर आपको इस स्मार्टफोन को परचेस नहीं करना है, जो कि है स्मार्टफोन का फिंगरप्रिंट सेंसर। अब दोस्तों इसमें क्या प्रॉब्लम आ गया है मुझे मुझे नहीं दोस्तों, यहाँ पर जो फिंगरप्रिंट दिया गया है वो है रियर फिंगरप्रिंट, जो कि दोस्तों हमने काफ़ी दिनों पहले देखा था।
अब के टाइम पे इन डिस्प्ले नहीं तो साइड माउंटेड मिलता है। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट देने से पीछे का लुक आपका पूरा क्लीन हो जाता है और देखने में काफ़ी सुंदर लगता है। पर दोस्तों यहाँ पर बारह हज़ार के रेंज में अगर realme आपको रियर फिंगरप्रिंट दे रहा है तो ये बिल्कुल भी सही बात नहीं है। अगर स्मार्टफोन की प्राइसिंग आठ या नौ हज़ार होती तो ठीक भी होता, पर बारह हज़ार के रेंज में कम से कम यहाँ पर realme का साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट तो देना ही चाहिए था। साथ में दोस्तों यहाँ पर आपको माइक्रो यूएसबी पोर्ट मिलता है। मतलब realme भाई आप क्या कर रहे हो, अपग्रेड या डिग्रेड? मतलब माइक्रो यूएसबी बारह हज़ार के रेंज में। हम दोस्तों realme का एग्जांपल्स देते हैं कि realme के फ़ोन्स आपको लेनी चाहिए, वो प्राइसिंग काफ़ी अच्छी रखती है और काफ़ी अच्छा आपको स्पेक्स मिलता है। पर दोस्तों realme c25y देखकर मुझे ऐसा कुछ लग नहीं रहा है, क्योंकि एकदम realme ने अच्छा काम नहीं किया है और कम से कम टाइप सी पोर्ट तो आपको देना ही चाहिए था। और अगर यहाँ पर फिफ्थ पॉइंट की बात करें जहाँ पर आपको स्मार्टफोन को नहीं लेना है, जो कि स्मार्टफोन का ओवर प्राइसिंग होना, एक ओवर प्राइस स्मार्टफोन है। स्मार्टफोन की प्राइसिंग नाइन थाउजेंड या मोस्ट टू मोस्ट टेन थाउजेंड होनी चाहिए, पर ट्वेल्व थाउजेंड में बिल्कुल भी स्मार्टफोन आपको अच्छा देखने नहीं मिलेगा। अब अगर बात करें कौन सा दो रीजंस जहां पर आप स्मार्टफोन को परचेस कर सकते हैं, सबसे पहला रीज़न स्मार्टफोन का कैमरा। दोस्तों यहाँ पर रियर में आपको देखने मिलेगा 50 मेगापिक्सल का कैमरा और फ्रंट कैमरा 8 मेगापिक्सल का। तो प्राइसिंग के हिसाब से कैमरा आपको ठीक ठाक देखने मिलेगा और काफ़ी अच्छे शॉट्स आप ले पाएंगे। और अगर दूसरा रीज़न की बात करें जो कि स्मार्टफोन का बैटरी और चार्जर, यहाँ पर दिया गया है फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी और 18 वोल्ट का फास्ट चार्जर आपको बॉक्स में देखने मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और ट्वेल्व थाउजेंड के रेंज में बोले तो आपको काफ़ी अच्छा बैटरी और चार्जर देखने मिलेगा। तो ये दो रीज़न से आप स्मार्टफोन को ले सकते हैं और ये पांच रीज़न से आप स्मार्टफोन को नहीं ले सकते हैं। बाकी दोस्तों आपको डिसाइड करना है आपको स्मार्टफोन को लेना है या नहीं लेना है। ट्वेंटी सितंबर को स्मार्टफोन का प्री ऑर्डर होने वाला है, सेल नहीं प्री ऑर्डर, मतलब स्मार्टफोन को लेने से पहले आपको प्री ऑर्डर करना पड़ेगा फ्लिपकार्ट में। तो अगर इंटरेस्टेड है तो आप ले सकते हैं। बाकी दोस्तों स्मार्टफोन के बारे में आपका क्या कहना है, आपका क्या राय है, कमेंट कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और शेयर भी कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।